सभी विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। मैं चेनाराम महला, असिस्टेंट प्रोफेसर राजनीति विज्ञान, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। बीए प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए आज हम लोकतंत्र के प्रकार व सफलता के सफलता के लिए जो आवश्यक शर्तें हैं, इस विषय पर चर्चा करेंगे। लोकतंत्र के क्या है लोकतंत्र की परिभाषा, लोकतंत्र का अर्थ क्या है, लोकतंत्र के कौन कौन से दृष्टिकोण, जिसके अंतर्गत जो विशिष्टवादी दृष्टिकोण है, जो बहुलतावादी जो दृष्टिकोण है, मार्क्सवादी दृष्टिकोण है, विभिन्न दृष्टिकोणों के बारे में हम पूर्व में चर्चा कर चुके हैं, परिभाषा के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। आज लोकतंत्र के प्रकार व सफलता के लिए जो आवश्यक शर्तें क्या होनी चाहिए, इस टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे। लोकतंत्र कौन कौन से उसके प्रकार हैं? तो सबसे पहले लोकतंत्र के प्रकार दो प्रकार इसमें बताए गए हैं, जिसमें प्रथम है प्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा अप्रत्यक्ष या परोक्ष या जिसको हम कहें प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र। क्या है प्रत्यक्ष लोकतंत्र? क्या भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र है? यह भी हमारे लिए जानना आवश्यक हो जाता है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनता और सरकार में कोई अंतर नहीं होता। यदि किसी महत्वपूर्ण समस्या पर निर्णय लेना होता है तो सारी जनता एकत्रित होकर निर्णय करेगी और इसमें अवसर आने पर समस्त जनता व्यवस्थापिका के रूप में कार्य करती है। तो जनता और सरकार में कोई अंतर नहीं। कोई समस्या पर निर्णय लेना है तो सारी जनता लेगी और जनता ही कानून बनाने का काम करेगी। तो यहाँ ये जो लाइन सुनते ही अपने समझ में आ जाता है कि ये जो जिस लोकतंत्र की यहाँ इन तीन लाइनों में बात कही गई है वो भारत में तो नहीं है। यह प्रत्यक्ष लोकतंत्र, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से लोकतंत्र में हिस्सा लेना, कानून बनाना या कानून को रद्द करना, संपूर्ण जनसंख्या को शासन में प्रत्यक्ष रूप से संबद्ध करने की चार विधियाँ हैं, या कह सकते हैं कि इसके चार जो है वो प्रकार हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र के। प्रत्यक्ष लोकतंत्र के महान जो मसीहा है वो पूछा जाए तो कौन है प्रत्यक्ष लोकतंत्र के सबसे ज़्यादा समर्थक, तो वहाँ पे आता है रूसो का नाम। ये हमें ध्यान रखना। चार जो विधियाँ हैं जिससे कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र लागू होना है वो है जनमत संग्रह, आरंभक, प्रत्यावर्तन और लोक निर्णय करना।
जनमत संग्रह से हम सभी परिचित होंगे, अनेक बार ये शब्द सुना होगा सभी ने। जनमत संग्रह का अर्थ है कि कोई मुद्दा हो, उस पर हाँ पक्ष में जाना है हमें या ना पक्ष में, तो उस पर जनता से राय ली जाती है। जैसे भारत में भी स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारत की कुछ रियासतों को भारत में रहना है या पाकिस्तान में रहना है, इस मुद्दे पे जनमत संग्रह हुआ है। तो जनमत संग्रह कि आपको इस मुद्दे के साथ है अथवा नहीं। दूसरा जो आता है आरंभक। आरंभक का अर्थ है कि कानून निर्माण के लिए जनता द्वारा आरंभ करना, पहल करना। जैसे समझ लीजिए राष्ट्र में कोई एक ऐसे नए कानून की आवश्यकता आ गई है जो कि ज़रूरी है, तो उसको नए कानून को लाने का काम जो करेगी वो जनता करती है, आरंभ करती है, तो उसको कहते हैं आरंभक। दूसरा है प्रत्यावर्तन। आरंभक में जहां शुरुआत, प्रत्यावर्तन में वही है पीछे चलना। प्रत्यावर्तन अर्थात कोई ऐसा कानून है जो कि सही प्रतीत नहीं होता है, जनता को ऐसा लगता है कि ये कानून गलत है, तो वो उसको वापस लेने की ताकत रखती है, उसे कहते हैं प्रत्यावर्तन, कानून को पुनः वापस ले लेना। और अगला है चौथा, लोक निर्णय। कानून को जब जनता के पास में निर्णय करने के लिए भेजा जाता है तो उस पर जो निर्णय होता है उसे कहते हैं लोक निर्णय। ये जनमत संग्रह जैसा ही प्रतीत होता है। तो ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र के जो चार विधियां हैं, या कह सकते हैं कि चार जो महत्वपूर्ण अंग है, वो है जनमत संग्रह, आरंभक, प्रत्यावर्तन और लोक निर्णय। अब ये प्रत्यक्ष प्रजातंत्र कहाँ है? वर्तमान में यह केवल अल्प जनसंख्या वाले राज्यों में ही ये संभव है और वर्तमान काल में स्विट्जरलैंड के पांच कैंटनों में ये प्रचलित है। कैंटन का यहाँ अर्थ है कि पांच जो वहाँ के राज्य हैं, स्टेट हैं, उनमें ये लागू है केवल स्विट्जरलैंड में, और वो अल्प जनसंख्या वाला राज्य है। बड़े राज्यों में जहाँ जनसंख्या करोड़ों में होती है, जैसे भारत में 135 करोड़, वहाँ ये संभव नहीं है। तो कोई भी मुद्दा अगर 135 करोड़ जनता के लिए विचार के लिए रख दिया जाए तो उस पर निर्णय लेने में बरसों लग जाएंगे।
और कोई ऐसा तरीका है भी नहीं कि उनसे वो किस प्रकार राय ले सकते। तो ये छोटे स्टेट जहाँ जनसंख्या बहुत ही कम हो और प्रबुद्ध लोग हो, समझदार हो, जिनको आप पैसों के दम पर या भ्रष्टाचार से उन्हें खरीद नहीं सके, वो ऐसे प्रतिबद्ध लोग हो, मूल्यवान लोग हो, उन्हें ही वहाँ पे ये प्रत्यक्ष प्रजातंत्र संभव है। यह लोकतंत्र का आदर्श स्वरूप है, लेकिन बड़े राज्यों में यह संभव नहीं है। आदर्श स्वरूप ज़रूर है, लेकिन बड़े राज्यों में संभव नहीं है। दूसरा जो प्रकार है, अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र। पहला प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र। आधुनिक राज्यों में प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र पाया जाता है। इस स्वरूप में मतदाता सरकार पर अपना नियंत्रण तो रखते हैं, किंतु प्रत्यक्ष रूप में नहीं। वह स्वयं निर्णय नहीं लेते और न ही कानून बनाते हैं। यह उनके प्रतिनिधि करते हैं। जो कानून बनाने का काम कौन कर रहा है यहाँ पे? उनके प्रतिनिधि करते हैं। तो ऐसा लोकतंत्र भारत में और दुनिया के ज़्यादातर देशों में यही डेमोक्रेसी पाई जाती है, अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र। जैसे हमने अपने विधायक को या सांसद को चुन करके विधानमंडल में या लोकसभा में भेजा है तो वो वहाँ पे सरकार में भागीदारी करें, विधान, विधायिका का जो काम है वो करें, वो कानून बनाने का काम करें तो कौन कर रहा है? अपना प्रतिनिधि वहाँ पे जाके कर रहा है। प्रतिनिधियों को निर्वाचन के माध्यम से चुना जाता है, जिनसे विधानमंडल का गठन होता है और ये विधानमंडल जनता की ओर से कानून पारित करता है। इस प्रकार अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनता की इच्छा का निर्माण निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से होता है और John Stuart Mill, J S Mill जो है वो इसके प्रबल समर्थक थे। तो यह है अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र, शासन का लोकतंत्र का दूसरा प्रकार। अब देखते हैं लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक शर्तें क्या है। भारत हो या दुनिया का कोई भी देश हो, वहाँ पे लोकतंत्र अगर किस कारणों से, कौन सी ऐसी शर्तें हैं, वो ऐसे मापदंड है जिनसे वो सफल हो पाएगा। आज दुनिया के कुछ ऐसे देश हैं, वेस्टर्न कल्चर में देखें तो ज़्यादातर जो है यूरोप की कंट्री, वो लोकतंत्र वहाँ पे बहुत अच्छी प्रकार से काम कर रहा है और उनकी स्थिति भी, नागरिकों की स्थिति भी वहाँ पे बहुत अच्छी है। बजाय कि हम भारतीय उपमहाद्वीप में देखें तो यहाँ पे स्ट्रगल ज़्यादा हो रहा है। तो कारण लोकतंत्र की सफलता में जो शर्तें बताई गई है वो हम पूरी नहीं कर पा रहे हैं। तो लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक शर्तें क्या है? पहली देखिए, लोकतांत्रिक भावना।
जनता के अंदर लोकतांत्रिक भावना होनी चाहिए। वो कह सकते हैं कि जनता खुद ये सोचें कि हमारे यहाँ पे डेमोक्रेसी आनी चाहिए। तो अगर जनता लोकतांत्रिक भावना से ओतप्रोत होगी तो निश्चित ही वहाँ का लोकतंत्र जो है वो सुदृढ़ होगा। दूसरा, जनता का उच्च चरित्र, जनता का चरित्र जो है वो उच्च होना चाहिए, आदर्श होना चाहिए। किसी डर या प्रलोभन में आकर के वो राष्ट्र निर्माण के लिए तैयार हो, ऐसे लोग नहीं हो के जो स्वतः ही, स्वतः स्फूर्त जो अपने राष्ट्र के लिए, लोकतंत्र के लिए काम करना चाहे, ऐसे नागरिक होने चाहिए जिनका चरित्र जो है वो उत्तम हो। तो जनता का उच्च चरित्र होना चाहिए। तीसरा, जनता की जागरूकता। उत्तम चरित्र के साथ साथ में और जरूरी चीज जो है वह है जागरूकता। जागरूक जनता होगी तो भ्रष्टाचार वहां पे नहीं होगा। तो जनता की जागरूकता भी आवश्यक। चौथा, शिक्षा का उच्च स्तर। जहां कहीं भी दुनिया में आज लोकतंत्र सबसे अच्छी कंडीशन में है, जैसे Norway, Finland, New Zealand, Sweden या जापान, तो वहाँ पे उसका कारण है कि वहाँ का सौ प्रतिशत नाइन्टी नाइन पॉइंट कह सकते हैं कि निन्यानवे प्रतिशत से भी ज़्यादा लोग वहाँ के पढ़े लिखे हैं। तो शिक्षा का उच्च स्तर होगा तो राष्ट्र के लिए वो सही सोच वो उनमें डेवलप होगी। पांचवा, सहयोग व सहिष्णुता की भावना। सहयोग की भावना, एक दूसरे के साथ में सहयोग करें, सहिष्णुता का सभी धर्मों के प्रति आदर भाव रखना, किसी को नीचा दिखाने की कोशिश न करना, सबको साथ लेकर चलने की सोच रखना, ये सहयोग व सहिष्णुता की भावना। और छठा आता है प्रबुद्ध लोकमत। लोकमत जनता जो है वो प्रबुद्ध हो, वो बुद्धिमान हो, विवेकशील हो, तो वहां पे लोकतंत्र निश्चित ही सफल होगा। सातवां देखें तो स्वतंत्र व ईमानदार प्रेस। प्रेस जो है, मीडिया जो है, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ इसको कहा गया। तो मीडिया अगर ईमानदार होगी, स्वतंत्र होगी, उस पर सरकार का कोई दबाव नहीं होगा, तो निश्चित ही वो सरकार की जो नाकामियां हैं, सरकार की जो गलतियां हैं, वो जनता के सामने रखेगी और उसमें जो है सरकार को उन गलतियों को दुरुस्त करना ही पड़ेगा। तो स्वतंत्र व ईमानदार प्रेस इसकी एक अनिवार्य शर्त है। अगला, स्वतंत्र न्यायपालिका। न्यायपालिका का स्वतंत्र होना लोकतंत्र की मजबूती के लिए बहुत अधिक आवश्यक है। न्यायपालिका कार्यपालिका हो या व्यवस्थापिका हो, उसे दबाव में नहीं आए, वो राष्ट्र के संविधान के लिए काम करे तो निश्चित ही वहाँ का लोकतंत्र सुदृढ़ होगा। अगला बिंदु, प्रभावशाली विरोधी दल। लोकतंत्र में आवश्यक है कि प्रभावशाली विरोधी दल हो। विरोधी दल अगर प्रभावशाली होगा तो जनता के सामने वो सरकार की नाकामी को रखेगा, जिसे ये पता चलेगा कि सरकार यहाँ पे गलत कर रही है, तो जनता को जागरूक करने का काम करती है।
विरोधी दल तो प्रभावशाली विरोधी दल का होना ज़रूरी है। अगला है स्थानीय स्वशासन। लोकतंत्र के लिए ज़रूरी है शासन का विकेंद्रीकरण हो, शक्तियों का बंटवारा हो और छोटी सी छोटी इकाई तक भी अधिकतम पावर देने की कोशिश वहाँ पे करें तो शक्ति का वहाँ पे बंटवारा होना चाहिए, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण होना चाहिए, स्थानीय स्वशासन होना चाहिए, स्थानीय इकाइयों को ज़्यादा पावर दिए जाने चाहिए ताकि केंद्र की निरंकुशता नहीं हो। अगला है सामाजिक व राजनीतिक क्षमता। सामाजिक दृष्टिकोण से हो या राजनीतिक दृष्टिकोण से हो, जनता में बराबरी का माहौल होना चाहिए, चाहे समाज में हो, कोई भी ऊंच नीच की भावना नहीं होनी चाहिए। राजनीति में भाग, भागीदारी करने की बात हो तो सभी को भागीदारी का पर्याप्त अवसर मिलना चाहिए, सभी जगह समानता का व्यवहार होना चाहिए। तो यह है लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक शर्तें। अब भारत में लोकतंत्र के अवरोध क्या है? तो सफलता के लिए आवश्यक शर्तें हमने देख ली। अब भारत में क्यों लोकतंत्र सफल नहीं हो पा रहा है, तो उसमें क्या बाधाएँ यहाँ पे आ रही? तो वैसे तो बहुत सारी बाधाएँ हो सकती है, पर कुछ बिंदु मैंने यहाँ पे लिखे हैं। सबसे पहला अगर देखें तो वह है निरक्षरता। लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक है कि जनता में शिक्षा का उच्च स्तर होना चाहिए, अभी भी पढ़ा है अपन, परंतु दुर्भाग्य से भारत में अभी भी 40 प्रतिशत के लगभग ऐसी जनसंख्या है जो कि निरक्षर है। तो उनको अपने मत का, जो लोकमत का, प्रबुद्ध लोकमत की हम बात करते हैं, उनको अपने वोट का कीमत उसको पता नहीं है, उनको ये पता नहीं है कौन सी सरकार हमारे लिए ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है, कौन सी सरकार राष्ट्र के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। उनको जो है तरह तरह के प्रलोभन दे करके और वोट वो हासिल कर लेते हैं, जिससे लोकतंत्र जो है उतना सफल नहीं हो पा रहा। दूसरा, जातिवाद। भारत में जातिवाद की जड़ें बहुत अधिक गहरी हैं। यहाँ तक कि राजनीतिक दल भी जाति और धर्म के आधार पर बने हुए हैं। और जब वो जाति के आधार पर कोई संगठन बना हुआ है, जाति के आधार पर उम्मीदवार खड़ा होता है, तो वो उम्मीदवार कैसे हम सोच सकते हैं कि वो जो है संपूर्ण राष्ट्र के हित के बारे में सोचेगा? उसके लिए अपनी जाति, अपनी बिरादरी का जो हित है वो सर्वोपरि होगा। इसी प्रकार तीसरा देखें, भाषावाद। भाषा की जो लड़ाई है, भारत की आज़ादी के बाद से ही हम देख रहे हैं कि लगातार, चाहे वो हिंदी भाषा की खिलाफत करने की बात हो, या स्थानीय भाषाओं को संविधान में दर्जा दिए जाने की बात हो, भाषा को लेकर के भी भारत में जो है विभाजन लगातार हमें दिख रहा है। जो एकता अनुशासन की बात जो हम करते हैं, वो कहीं ना कहीं उसमें एक से अधिक, बहुत अधिक भाषाओं का होना भी एक बहुत बड़ा फैक्टर उसमें मान सकते हैं। तो भाषा के आधार पर भी लोग बंटे हुए नजर आते हैं। निर्धनता, गरीबी की वजह से भी राष्ट्र के बारे में वो सोच ही नहीं पा रहे हैं। जब तक उनके पास में मूलभूत आवश्यकता नहीं, रोटी, कपड़ा और मकान, वो चीज़ें ही वो अपने परिवार को, खुद को नहीं दे पा रहे हैं, तो राष्ट्र का हित वो कैसे सोचेगा। और उसी निर्धनता का फायदा उठा करके चुनाव में उन, उन्हें प्रलोभन दे करके, पैसे और शराब का लालच दे करके उनसे वोट हासिल कर लिए जाते हैं। अगला देखें, सांप्रदायिकता। सांप्रदायिकता की आग में लोगों को भड़का देना, उन्हें धर्म के नाम पे भड़का देना और अपने लिए या उन्हें धर्म के नाम पे डर दिखा करके वोट हासिल करना, ये सांप्रदायिकता, ये भारत में लोकतंत्र का एक प्रमुख अवरोध है। इसी प्रकार बेरोजगारी, बेरोजगारी भी एक बहुत बड़े पैमाने पे भारत में बेरोजगारी देखते हैं। तो चुनाव में जो धनबल का जो प्रयोग होता है, पैसों का जो खेल होता है, वो बेरोजगार लोग जो है उनके प्रलोभन में आ जाते हैं। तो इसी वजह से भी स्वस्थ लोकतंत्र का निर्माण में बाधा आती है। और क्षेत्रवाद, क्षेत्र के आधार पर, जाति के आधार पर, भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर यहाँ पे जो है राजनीतिक दलों का निर्माण किया गया है। तो वो अपने क्षेत्र के विकास के बारे में सोचता है और अंततः लोकतंत्र में सौदेबाजी वाला संघ बनकर के भारत जो है वो रह गया है। बात होनी चाहिए भारत में सहकारी संघ की, सबको साथ लेकर चलने की बात, लेकिन वास्तव में लोकतंत्र कैसा बन गया है, सौदेबाजी वाला संघ बन गया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्षेत्रवाद हावी है, यहाँ पे जातिवाद हावी है, यहाँ पे भाषा के आधार पर जो है लोग बंटे हुए हैं। तो क्षेत्रवाद भी एक प्रमुख बाधा हमें इसमें नज़र आती है। तो ये है भारत में लोकतंत्र के अवरोध। इसके अलावा भी बहुत सारे अवरोध हो सकते हैं जो आपको ध्यान में हो, वो इन्हें इनमें आप जोड़ सकते हैं। तो ये था लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक शर्तें। भारत में लोकतंत्र के क्या है अवरोध और लोकतंत्र के क्या कौन कौन से हैं प्रकार, जिसमें आता है प्रत्यक्ष लोकतंत्र व अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो ये था आज का चैप्टर। धन्यवाद।